नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam Manthan में। और छत्तीसगढ़ मंथन की इस सीरीज़ में आज हम आपके सामने छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स का पार्ट वन प्रस्तुत कर रहे हैं। देखिए, जो छत्तीसगढ़ PSC की जो एग्ज़ाम है और इसके साथ में व्यापम है या फिर जो दूसरे एग्ज़ाम्स यहाँ पर कंडक्ट होते हैं, उनमें करंट अफेयर का बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। यहाँ पे ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस क्वेश्चन छत्तीसगढ़ और राष्ट्रीय जो करंट अफेयर है वहाँ से पूछे जाते हैं। तो लेकिन करंट अफेयर का दायरा चूंकि काफ़ी बड़ा होता है, फिर भी हमने कोशिश करी है कि छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर और राष्ट्रीय जो करंट अफेयर है उन दोनों को साथ साथ लेके चलते हुए कुछ तीन या चार पार्ट में हम पूरा करंट अफेयर खत्म कर देंगे, राइट, जिससे आपको एक बूस्टर पैकेज मिल जाएगा और आप इजीली सारा करंट अफेयर याद कर पाएंगे, राइट। अगर आप इस पूरे वीडियो को देखते हैं तो हम यहाँ पे डील करने वाले हैं छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल और उसके प्रशासन से संबंधित जितने भी रिसेंट अभी जो नियुक्तियां हुई है वो मंत्रिमंडल के बारे में डील करेंगे, उसके संवैधानिक प्रोविजंस को भी देखेंगे ताकि आपका स्टैटिक पोर्शन जो है वो भी आपका साथ में कवर होता जाए, राइट। और उसके बाद हम ये देखने वाले हैं कि जो नया जिला बना है उसके बारे में हम देखने वाले हैं, राजकीय गीत के बारे में देखने वाले हैं, और अगर हम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर के बारे में देखें तो हम यहाँ पे नोबेल पुरस्कारों के बारे में चर्चा करने वाले हैं और उनके बारे में कैसे उनको याद किया जा सकता है ट्रिक के माध्यम से, वो हम यहाँ बताने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखने पे आपको ये सारे टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे, राइट। तो बिना कोई समय गंवाए हम अपना आज का पहला टॉपिक शुरू करते हैं। दोस्तों, टॉपिक शुरू करने के पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। यहाँ पे छत्तीसगढ़ PSC के लिए तीन और वीडियोस यहाँ अपलोड किए गए हैं। छत्तीसगढ़ जनजाति के ऊपर दो वीडियोस अपलोड किए गए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, और इसके साथ ही साथ छत्तीसगढ़ के राष्ट्रीय उद्यान वन्यजीव अभ्यारण्य के ऊपर एक वीडियो अपलोड किया गया है। तो आप ये सारे वीडियोस जरूर देखें, ये आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला टॉपिक। पहला टॉपिक संबंधित है हमारा छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल या प्रशासन से। तो हमारा पहला टॉपिक जो है संबंधित है राज्यपाल से। छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन हैं? तो छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक फोटो है जहाँ पे अनुसुईया जी बैठी हुई हैं और ये छत्तीसगढ़ की पूर्णकालीन महिला राज्यपाल है। आपको ये फैक्ट ध्यान रखने वाला है कि ये पूर्णकालीन महिला राज्यपाल है। इससे पहले प्रदेश की पहली जो महिला राज्यपाल थी वो आनंदीबेन पटेल थी, जिन्हें राज्यपाल बलराम दास टंडन जी की मृत्यु के बाद में अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया था। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है कि पहली महिला राज्यपाल कौन थी तो आनंदीबेन पटेल है, लेकिन अगर पूर्णकालिक महिला राज्यपाल के बारे में डिस्कस किया जाएगा तो वहां पे अनुसुईया उइके होने वाला है उसका आंसर, ठीक है। देखिए, जब आप कोई भी ऐसा टॉपिक प्रिपेयर कर रहे हैं जो कि राज्यपाल से संबंधित है या फिर कोई भी ऐसे पदाधिकारी से संबंधित है तो आपको उसके बारे में समझना चाहिए कि राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है, है ना, पहली चीज़। सेकंड पॉइंट, उनका जो शपथ होता है, शपथ ग्रहण समारोह होता है, वो कौन कंडक्ट कराता है। तो ये ऐसे एरियाज आप साथ साथ में तैयार करते जाएं ताकि आपका स्टैटिक पोर्शन भी कवर हो जाए, है ना। तो अगर हम ये इंपॉर्टेंट फैक्ट देखें यहाँ पे, तो किसी राज्य के राज्यपाल को राष्ट्रपति द्वारा उसके हाथ और मुहर के द्वारा वारंट द्वारा नियुक्त किया जाता है, राइट। और यहाँ पे जो अनुच्छेद है वो आर्टिकल 155 है, ये आपको आर्टिकल 155 याद रखना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, हाथ और मुहर के द्वारा वारंट द्वारा नियुक्त किया जाता है। ऐसे सिर्फ 4 या 5 ही लोग हैं जिन्हें सील और उसके वारंट के द्वारा वो लोग नियुक्त कर रहे होते हैं हमारे राष्ट्रपति जी। तो आपको ये ध्यान फैक्ट जो है वो ध्यान में रखना है, है ना। और अगर मैं और लोगों के बारे में बात करूं तो जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस होते हैं, है ना, तो उनकी भी नियुक्तियां यही वारंट और जो हैंड एंड वारंट के थ्रू ही होती है। आपको ऐसे जो 3 या 4 लोग हैं, 3 या 4 कैटेगरीज के जो लोग हैं वो आपको देखना चाहिए, जो कि आपको एम लक्ष्मीकांत की किताब में आसानी से मिल जाएगा, है ना। और अगला है, राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए और 35 वर्ष की आयु उसे पूरी करनी चाहिए। तो यहाँ पे अनुच्छेद 157 के बारे में, अनुच्छेद 157 में ये चीज़ लिखी हुई है। तो जब भी आप ये चीज़ देखते हैं कि जैसे कि राज्यपाल के बारे में डिस्कस हो रहा है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि राज्यपाल के लिए मिनिमम आयु कितनी होनी चाहिए, तो 35 ईयर्स है। मैक्सिमम आयु यहाँ पे कुछ भी डिफाइन नहीं होती है, राइट। हमने देखा है कि जो राज्यपाल है उनकी जैसे कि बलराम दास जी टंडन जी की मृत्यु हो गई थी, तो उनकी भी कोई ऐसी कोई डिफाइंड यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट नहीं है। और इसके बाद अगर हम शपथ के बारे में बात करें, इसके पहले जो प्रीवियस ईयर में एक क्वेश्चन पूछा गया था जो कि स्पीकर से संबंधित, स्पीकर से संबंधित था, है ना। तो उसमें ये पूछा गया था कि इनको कौन शपथ दिलाता है। तो हो सकता है कि राज्यपाल से संबंधित भी आपके पास क्वेश्चन आ जाए कि कौन इनको शपथ दिलाता है। तो किसी भी राज्य के राज्यपाल को वहाँ का जो चीफ जस्टिस होता है वहाँ के हाई कोर्ट का, वो वहाँ पे शपथ दिला रहा होता है। ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले फैक्ट पे चलते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य के अगर पहले राज्यपाल के, के बारे में अगर बात करें तो वो थे दिनेश नंदन सहाय जी। आप यहाँ पे देख सकते हैं दिनेश नंदन सहाय जी की एक फोटो यहाँ पे है, जिनकी 2018 में निधन हो गया था जिनका, है ना। और अगर हम बाकी राज्यपालों की बात करें तो दिनेश नंदन सहाय जी हैं, वो सबसे पहले राज्यपाल थे। फिर के एम सेठ जी थी, थे और ई एस एल नरसिम्हन जी उसके बाद अगले थे, शेखर दत्त थे। आपको इनके कार्यकाल के ईयर्स याद रखने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे इतने सारे फैक्ट याद नहीं रख पाएंगे, राइट। आप बस एक मोटा मोटी तौर पर ध्यान रख लीजिए कि भाई ये लोग यहाँ पे इनकी नियुक्तियाँ हुई थी, है ना। शेखर दत्त जी हो गए, राम नरेश यादव जी हो गए जो कि कार्यवाहक थे। तो आपको कार्यवाहक जो दो राज्यपाल नियुक्त किए गए थे उनके बारे में ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर कोई ऑप्शंस में आ जाए ऐसा पूछा है कि कौन से यहाँ पे पूर्णकालिक राज्यपाल थे या फिर आपके कार्यवाहक राज्यपाल थे, तो आपको पता होना चाहिए ये फैक्ट, है ना। बलराम दास जी टंडन, आनंदीबेन पटेल और अभी के जो राज्यपाल हैं आपने देख ही लिया है अनुसुईया उइके। तो ये एक फैक्ट ये कंप्लीट हो गया।
अब अगले पे चलते हैं हम हम डिस्कस करने वाले हैं विधानसभा के बारे में, है ना। तो विधानसभा से संबंधित जितने भी फैक्ट होंगे वो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। पहला, सबसे पहला फैक्ट हम देखते हैं, जो ये अभी विधानसभा है वो फिफ्थ विधानसभा है, पांचवी विधानसभा है, है ना। और टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है हमारी छत्तीसगढ़ विधानसभा में वो है नब्बे। जनरल के लिए यहाँ पे इक्यावन है, एससी के लिए दस है और एसटी के लिए उनतीस सीटें हैं। ये आपको ध्यान रखना चाहिए। ये चार जो फैक्ट है ये आप ध्यान रखिएगा। छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान अगर मुख्यमंत्री के अगर बारे में डिस्कस किया जाए तो अभी भूपेश बघेल जी हैं और पांचवें मुख्यमंत्री है कार्यकाल के आधार पर, है ना, कार्यकाल के आधार पर पांचवें हैं। और अगर हम देखा जाए कि पर्सन के हिसाब से तो पर्सन के हिसाब से तीसरे हैं, क्योंकि जो अजीत जोगी जी थे वो पहले मुख्यमंत्री थे, उसके बाद रमन सिंह जी ने तीन बार यहाँ पे मुख्यमंत्री के तौर पर कार्य किया और उसके बाद आपके भूपेश बघेल जी आए हैं। ठीक है, तो अगर कार्यकाल के आधार पर पूछा जाएगा तो पांचवा बताना है आपको, पांचवें को टिक करना है। और अगर पर्सन के हिसाब से पूछा जाएगा तो आपको थर्ड के हिसाब से टिक करना है, है ना। और अजीत प्रमोद कुमार जोगी जो है वो हमारे प्रथम मुख्यमंत्री थे, जिनका अभी लास्ट ईयर ही निधन हुआ है। छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे ज़्यादा बार मुख्यमंत्री रहने वाले मुख्यमंत्री हमारे रमन सिंह जी थे। ठीक है, ये आपको बेसिक फैक्ट हो गए। अगर हम आगे चलें, अभी छत्तीसगढ़ जो विधानसभा है उनके अध्यक्ष कौन हैं, तो ये हैं चरणदास महंत जी, ये फिफ्थ विधानसभा के अध्यक्ष हैं। देखिए, अध्यक्ष हमेशा से काफ़ी चर्चा में रहने वाला टॉपिक रहा है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से। अध्यक्ष के लिए इससे पहले भी psc में क्वेश्चन पूछा गया था कि इनकी शपथ कौन दिलाता है, तो आपको यह याद रखना है कि इनकी कोई भी शपथ नहीं होती है, कोई भी स्पेशल शपथ नहीं होती है। जो विधायक होता है, विधायक के रूप में जो शपथ ली जाती है वही शपथ ही वहां पे आगे कारगर होती है। सेकंड पॉइंट ये याद रखना है आपको, जब आप विधानसभा अध्यक्ष के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो विधानसभा अध्यक्ष बनने के लिए सबसे मिनिमम अर्हता जो होनी चाहिए वो होती है कि उन्हें कहीं ना कहीं का विधायक होना चाहिए, है ना। देखिए, जो मंत्री बनता है, मंत्री ऐसा भी पर्सन बन सकता है जो कहीं किसी का कहीं किसी क्षेत्र से विधायक नहीं चुना गया है, है ना, और छः महीने का उन्हें समय मिलता है और वो उसके बाद फिर कहीं किसी सीट से जाके चुनाव लड़ सकते हैं और वो चुने जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो विधानसभा अध्यक्ष के केस में ऐसा नहीं होता है, राइट। आपको ये पॉइंट याद रखने वाला है, उन्हें विधायक होना जरूरी है, ये एक मैंडेटरी चीज है। फिर बोला है छत्तीसगढ़ राज्य के जो विधानसभा के पहले विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो है राजेंद्र प्रसाद जी, ये हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के पहले अध्यक्ष थे। छत्तीसगढ़ विधानसभा के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है, तो मनोज सिंह मंडावी जी हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं मनोज सिंह मंडावी, ये यहाँ पे चरणदास महंत जी हैं, है ना। छत्तीसगढ़ विधानसभा के पहले विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन थे, तो बनवारी लाल अग्रवाल थे। हमें ज़्यादा फैक्ट्स याद नहीं करने हैं, जो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं हम उन्हीं को बस याद करने वाले हैं, राइट। चलिए अगले हमारे विधानसभा से संबंधित जो क्वेश्चन है वो देखते हैं। वर्तमान अभी छत्तीसगढ़ विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष कौन है? तो है धर्मलाल कौशिक जी। आप यहाँ देख सकते हैं धर्मलाल कौशिक जी हैं ये। छत्तीसगढ़ विधानसभा के पहले नेता प्रतिपक्ष कौन थे? तो नंद कुमार साय जी थे। छत्तीसगढ़ विधानसभा के संसदीय कार्य मंत्री कौन है? तो रविंद्र चौबे जी हैं। छत्तीसगढ़ विधानसभा के पहले संसदीय कार्य मंत्री कौन थे? तो वो भी रविंद्र चौबे जी थे। ठीक है, अब अगर हम देखें कि छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल और प्रशासन के बारे में बात हो रही है, यहाँ पे छत्तीसगढ़ की पांचवी विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर के बारे में बात हो रही है। आपको पहले तो चीज़ ये पता होनी चाहिए कि प्रोटेम स्पीकर होते क्या हैं। तो प्रोटेम स्पीकर एक ऐसे विधायक होते हैं जो कि दूसरे विधायकों को यहाँ पे शपथ दिला रहे होते हैं, है ना, विधानसभा में। तो उनका काम यही होता है कि वो नया अध्यक्ष चुनेंगे विधानसभा का, है ना, उसके लिए जो भी वहाँ वोटिंग होगी वो कराएंगे और बाकी जो विधायक होंगे उनको वहाँ पे शपथ दिला रहे होंगे। तो ये चीज़ होती है। मोस्टली जो प्रोटेम स्पीकर चुने जाते हैं वो उस सदन के जो सबसे वरिष्ठ व्यक्ति होते हैं उनको चुना जाता है। ठीक है, तो अभी के यहाँ के पांचवी विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर जो हैं वो राम पुकार सिंह जी हैं। छत्तीसगढ़ के पांचवी विधानसभा के विधानसभा अध्यक्ष हमने देख ही लिया है, चरणदास महंत जी हैं, और उपाध्यक्ष मनोज सिंह मंडावी जी हैं। नेता प्रतिपक्ष भी हमने देख लिया है, धर्मलाल कौशिक जी हैं, है ना, ये चीज़ें हो गई। फिर अगर हम देखें कि मंत्रिमंडल की अगर हम चर्चा करें तो सबसे पहले हम एक यहाँ पे देखना चाहेंगे कि जो मंत्रिमंडल है वहाँ पे एक आर्टिकल 164 डिफाइंड होता है, है ना। आर्टिकल 164 डिफाइंड है। आर्टिकल 164 में ये डिफाइन किया गया है कि नंबर ऑफ जो मंत्रियों की संख्या होगी वो वहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ सीट की 90 है अगर सीट्स, तो यहाँ पे इसका 15% ही यहाँ पे होगा, है ना। तो अपने को ये ध्यान रखने वाली चीज़ है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि 15% मैक्सिमम मंत्री वहाँ पे किसी भी विधानसभा में हो सकते हैं, उससे ज़्यादा मंत्री नहीं हो सकते हैं, ठीक है। ये आपने ध्यान रख लिया। और ये डिफाइंड है आपके अनुच्छेद 164 में डिफाइंड है ये, है ना। और ये कब, इसमें 164 में कब डाला गया है, तो इक्यानवे संविधान संशोधन के थ्रू, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू इसको डाला गया है। तो ये भी आपको दोनों फैक्ट याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कई एग्जाम से पूछा गया है, राइट। तो आप इसे जरूर याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पे अब जो मंत्रिमंडल के जो डिफरेंट मंत्री हैं इनके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन है। देखिए ये बहुत ही छोटी-छोटी इंफॉर्मेशन है और हमको ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर कोई क्वेश्चन आया और हम गलत कर दें, है ना। तो इसे आप एक बार क्विकली देख सकते हैं, ये ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, दो मिनट में आपसे पूरे सब कुछ रिवाइज बनाएंगे, दो तीन मिनट में। तो यहाँ पे सबसे पहले भूपेश बघेल जी के पास सामान्य प्रशासन विभाग है, वित्त है, ऊर्जा है, खनिज संसाधन है, ये सब इनके पास हैं। और पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री हैं हमारे टी एस सिंहदेव जी हैं, पंचायत विकास और ग्रामीण विकास इनके पास है, लोक स्वास्थ्य, परिवार कल्याण, चिकित्सा वाणिज्य, ये सब इनके पास है। ताम्रध्वज साहू जी के पास कौन कौन से विभाग हैं? गृह विभाग है, लोक निर्माण विभाग है, जेल है, धार्मिक है, और पर्यटक विभाग है। प्रेम साय सिंह जो टेकाम जो है उनके पास कौन कौन से विभाग हैं? तो स्कूल शिक्षा है उनके पास, एस सी एस टी विकास के संबंधित विभाग हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के विभाग विकास से संबंधित है और अल्पसंख्यक विकास जो है उनके डेवलपमेंट से संबंधित जो विभाग है वो प्रेम साय सिंह टेकाम जी के पास है, है ना। अगले देखें तो अगर वन, परिवहन और विधि और विधायी कार्य के जो मंत्री हैं वो मोहम्मद अकबर जी हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। कवासी लखमा जी के पास में वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय है, वाणिज्य कर मंत्रालय भी है। शिव कुमार डहरिया जी के पास में श्रम मंत्रालय है। अनिल भेड़िया जी के पास में समाज कल्याण विभाग जो विभाग है वो है उनके पास में, ठीक है। और अगले मंत्री अगर हम देखें तो राजस्व और आपदा प्रबंधन मंत्री है जय सिंह अग्रवाल जी हैं, ठीक है। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी और ग्रामोद्योग मंत्री जो हैं वो गुरु रुद्र कुमार जी हैं। उच्च शिक्षा है ना, तकनीकी शिक्षा, रोजगार, कौशल विकास, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, ये सारे विभाग जो हैं आपके उमेश नंद कुमार पटेल जी के पास हैं। नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता संरक्षण जो मंत्रालय है वो अमरजीत भगत के पास है, ठीक है। ये हो गया। तो यहाँ तक हमने ऑलमोस्ट जितने अपने मंत्रिमंडल वाले जो काम थे वो हमने यहाँ पे फिनिश कर लिए हैं, राइट। हमें सारे जितने भी मंत्री हैं उनके कोई भी जो जहाँ से उन्होंने चुनाव लड़ा है वो सब याद करने की जरूरत नहीं है। आपने देखा होगा जो बाकी जो करंट अफेयर्स की बुक्स में सारी इन्फॉर्मेशन दे दी हुई है, आपकी एक कैपेसिटी है, आप उतना ही याद कर सकते हैं, राइट। और वो पॉसिबल नहीं है कि आप सबके जाके कौन कहाँ से चुनाव लड़ा है और कितने किसने परसेंटेज में वोट जीते हैं वो सब आप याद नहीं कर पाएंगे। तो आप उन्हें कोशिश भी नहीं करिएगा कि आप उन्हें याद करें, राइट। इसके साथ में आप ये ध्यान रख सकते हैं कि जो हमारी लोकसभा सीटें हैं वो कितनी हैं। तो लोकसभा सीटें जो हैं वो टोटल ग्यारह लोकसभा सीटें हैं हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में, ठीक है। और अगर आप देखें तो ये लोकसभा सीटें हो गई, है ना। और अगर हम देखें तो राज्यसभा सीटें हैं वो पांच राज्यसभा सीटें हैं। तो ये आप ये दोनों फैक्ट आप जरूर याद रख लीजिएगा, है ना। तो इतना ही अपने पास काफ़ी होगा। इसके अलावा आपको और कुछ इसमें याद करने की ज़रूरत नहीं है कि कितने इसमें सीटें हैं और नहीं हैं, राइट। तो यहाँ पे अब नए गठित जो जिला है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों, अगर हम सारे पदाधिकारी एक बार में ही डिस्कस कर लेंगे तो आप बोर हो जाएंगे, है ना। तो हमें ऐसे करंट अफेयर को ऐसे ही मिक्स करके पढ़ते रहना चाहिए कि पहले कुछ पदाधिकारी पहले याद कर लें, फिर और कुछ एक नया टॉपिक डिस्कस करें, फिर कुछ और नया टॉपिक डिस्कस करेंगे, ताकि जो आपकी एक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेस्प कर पाएंगे, राइट। तो नए गठित जिले के बारे में हम डिस्कस करते हैं। हमारा जो नया नवगठित जो जिला है वो है गौरेला पेंड्रा मरवाही, राइट। ये हमारे छत्तीसगढ़ का अट्ठाईसवां जिला है और इसका मातृ जिला जो है वो है बिलासपुर, है ना। और पंद्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मुख्यमंत्री जो हमारे भूपेश बघेल जी हैं उनके द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। और अस्तित्व में कब आया है ये? दस फरवरी दो हज़ार बीस को ये अस्तित्व में आया है, राइट। और दस फरवरी इस जिले के स्वप्न दृष्टिकार जो थे हमारे राजेंद्र प्रसाद जी, विधानसभा अध्यक्ष, उनकी जयंती पर इसलिए इसको बनाया गया है। अगर तहसील देखी जाए, विकासखंड देखा जाए और जनपद पंचायत देखी जाए तो यहाँ पे टोटल तीन तीन ही है, है ना। गौरेला, पेंड्रा और मरवाही, ये तीनों ही है। नगर पंचायत देखें तो दो है, गौरेला और पेंड्रा।
क्षेत्रफल आप याद नहीं रख पाएंगे, इसका याद रखने की जरूरत भी नहीं है। ग्राम पंचायत है टोटल 166, है ना। विधानसभा मरवाही एक जो एसटी सीट है, आपने देखा ही होगा इस बार काफ़ी वहाँ पे आ, सियासी जो संग्राम हुआ है वो काफ़ी तेज सियासी संग्राम हुआ है वहाँ पे। और लोकसभा की सीटें यहाँ पे ज़ीरो हैं, राइट। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। अब आते हैं हम इसके एक्चुअल जो मैप है उसमें आते हैं, है ना। आप देखिए इस मैप को अपने नोट से बना लीजिएगा, इससे आप बहुत सारी चीज़ें याद कर पाएंगे। जैसे अगर हम देखें तो उत्तर नॉर्थ में कौन सा जिला है, तो कोरिया जिला है, राइट। और यहाँ पे जो मनेन्द्रगढ़ तहसील है वो यहाँ पे तहसील भी हो गई। तो इस मैप में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। नॉर्थ में कोरिया जिला है, उत्तर में कोरिया जिला है, मनेन्द्रगढ़ तहसील है, राइट। जो आपका पूर्व है वहाँ पे कौन सा है, कोरबा जिला है, और वहाँ पे कटघोरा जो है वो तहसील है, राइट। ये आपको याद हो गया। दक्षिण में आपके दो जिले हैं, मुंगेली जिला है और बिलासपुर जिला है, ये दो चीज़ें हो गई, राइट। और जो बिलासपुर जिले का कोटा जो तहसील है वो, और जो आपकी मुंगेली में लोरमी तहसील है वो यहाँ पे आने वाली है, ठीक है। और अगर हम पश्चिम के बारे में बात करें तो यहाँ पे दो तहसीलें हैं, सोहागपुर तहसील और आपकी पुष्पराजगढ़, ये दो तहसीलें यहाँ पे जो कि मध्य प्रदेश की सीमाओं से लग रही होती है। तो ये आपने एक इन्फॉर्मेशन देख ली कि भाई इतना इतना इसमें है। और अगर हम इसमें थोड़ी सी और चर्चा करें तो आपको बेसिक फैक्ट याद रखने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पे जो जनजाति निवास करती है वो कौन कौन सी हैं, तो दो जनजातियाँ निवास करती हैं, बैगा और अघरिया जो है दो जनजातियाँ यहाँ पे निवास कर रही होती है। छत्तीसगढ़ के मैदान और लोरमी का पठार, ये दो इसका जो प्राकृतिक विभाजन है इन्हीं के, के साथ हुआ है इसका, राइट। चट्टाने कौन सी हैं अगर इस जिले के बारे में बात करें तो चट्टाने हैं यहाँ पे कड़प्पा टाइप की चट्टाने जो है वहाँ पे मिल रही होती है। नदी अगर देखें तो अरपा नदी है यहाँ पे, राइट, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, अरपा नदी यहाँ पे बह रही होती है। औद्योगिक क्षेत्र अगर देखें तो रानी दुर्गावती औद्योगिक क्षेत्र है। पर्यटन स्थल अगर हम देखें तो जलेश्वर महादेव है यहाँ पे, राइट। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है आपने देख ली है यहाँ पे। और वन्य जीव यहाँ पे सफ़ेद भालू है। और क्यों है यहाँ पे वन्य जीव सफ़ेद भालू? क्योंकि आपने देखा ही होगा कि हमने जो लास्ट वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया था अभ्यारण्य वगैरह, उसमें हमने देखा था कि जामवंत परियोजना के अंतर्गत इसको भी इंक्लूड किया गया है, है ना। इस कारण से यहाँ सफ़ेद भालू भी मिल रहे होते हैं। तो आप ऐसे उसको याद रख सकते हैं। और अगर कोई इंपॉर्टेंट यहाँ पे पुरातत्विक स्थल के बारे में अगर बात करें तो धनपुर एक पुरातत्विक स्थल है यहाँ पे, जो कि उत्तर पाषाण कालिक मानव आकृति एवं औजारों से संबंधित है, राइट। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है आपको याद रखनी है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और याद रखिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे एक पलमागढ़ चोटी भी है, है ना। पलमागढ़ चोटी है जो कि जिसकी ऊंचाई जो है 1080 मीटर है। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है। अगर हम थोड़ी और इन्फॉर्मेशन देखें जो जिलों की संख्या और उनके गठन से संबंधित है, तो मध्य प्रांत जब था उस समय तीन जिले थे, है ना। और मध्य प्रदेश के गठन के समय यहाँ पे छः जिले यहाँ पे आपके बनाए गए थे। छत्तीसगढ़ के गठन के समय में सोलह जिले थे और अभी टोटल है अट्ठाईस जिले। तो आपको ये ध्यान में रखना है, क्योंकि जिलों के गठन से संबंधित जो क्वेश्चन है वो कई बार हमने देखे हैं कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, तो आप इन्हें जरूर याद रखिएगा, राइट।
चलिए हम फिर से देखना शुरू करते हैं पदाधिकारियों के बारे में। जो प्रमुख पदाधिकारी हैं उनके बारे में हम फिर से डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से हमारे प्रमुख पदाधिकारी हैं। देखिए सबसे पहले तो हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे कि राज्य योजना आयोग के अध्यक्ष कौन हैं, तो वो हैं अजय सिंह जी, है ना। और छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? देखिए आप छत्तीसगढ़ की तैयारी कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ PSC एक इंपॉर्टेंट परीक्षा है और आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि यहाँ पे मतलब इनकी नियुक्तियाँ कैसे होती हैं, इनका कार्यकाल कितना होता है, ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। तो ये संविधान के इनके प्रोविजंस जो हैं वो संविधान के अनुच्छेद 315 से लेकर 323 के अनुच्छेद के बीच में डिफाइन किए गए हैं, जितने भी इनके प्रोविजंस हैं, है ना। जो छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग जो है उनके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करेगा, तो इनकी नियुक्ति करने वाले हैं राज्यपाल जी, है ना। जो जो भी राज्यपाल होंगे उस समय उनकी नियुक्ति करेंगे। लेकिन आपको ये फैक्ट ध्यान में रखने वाला है कि जब इनको रिमूवल होगा या फिर इनको जब निकाला जाएगा तो वो सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति के द्वारा ही निकाले जा सकते हैं, राइट। तो ये आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। और इसके साथ में इनकी मैक्सिमम जो आयु है वो याद रखनी है कि 62 ईयर जो होगी वो उनकी मैक्सिमम आयु होगी। और आपको एक फैक्ट और याद रखना है कि किसी भी जो आपका लोक सेवा आयोग है, किसी भी राज्य का जो लोक सेवा आयोग के अगर जो अध्यक्ष हैं, अगर वो upsc के अगर अध्यक्ष बन जाते हैं तो उनका कार्यकाल 65 ईयर तक एक्सटेंड किया जा सकता है, है ना। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है। स्पेशली ये जो अनुच्छेद यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये अनुच्छेद आपको ध्यान में रखने हैं। इनका रिमूवल भी प्रोसेस आपको ध्यान में रखना है कि रिमूवल प्रोसेस जो है उनमें राष्ट्रपति के द्वारा ही इनको निकाला जाएगा, राज्यपाल जी इनको नहीं निकाल सकते हैं, ये ध्यान में रखने वाला चीज़ है। और पहले जो हमारे जो छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष थे वो थे यहाँ पे श्री मोहन शुक्ला जी थे, राइट, जो कि IPS रिटायर्ड IPS थे। और अभी के जो हैं वो आपने देख ही लिया है, श्री तमन सिंह सोनवानी जी हैं, राइट। ये दोनों इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। छत्तीसगढ़ राज्य गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? महंत राम सुंदर दास जी हैं। छत्तीसगढ़ राज्य खाद्य आयोग के अध्यक्ष कौन है? गुरप्रीत बामरा है, है ना। उसके बाद अगले चले हम तो आगे चलते हैं तो छत्तीसगढ़ राज्य पिछड़ा वर्ग कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष हैं थानेश्वर साहू जी। और फिर महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? राज्य महिला आयोग के किरणमयी नायक जी हैं। छत्तीसगढ़ अनुसूचित जाति प्राधिकरण विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं भुवनेश्वर बघेल जी हैं। राज्य अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन है? ये है महेंद्र छाबड़ा जी, ठीक है। तो ये एक इंफॉर्मेशन, सेट ऑफ इंफॉर्मेशन हो गई। फिर हम अगले टॉपिक पे डिस्कस करते हैं। हमारा अगला टॉपिक संबंधित है राजकीय गीत से। देखिए राजकीय गीत काफ़ी चर्चा में रहा है, लास्ट ईयर भी ये psc के समय में चर्चा में था, लेकिन इससे क्वेश्चन उसमें पूछा नहीं गया था, है ना। तो आपको ये अच्छे से तैयार करके रखना है कि किसी भी समय ये इसके ऊपर क्वेश्चन ड्यू है, कभी भी ये आ सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा राजकीय गीत है। अरपा पैरी के धार महानदी है अपार, इंद्रावती है पखारे तोर पैया, महू पाँव परो तोर भुइया, जय जय हो छत्तीसगढ़ मैया। तो देखिए पूरा पूरा ये राजकीय गीत है। यहाँ पे मैंने कुछ इसके पद गाए हैं, इसलिए गाए हैं क्योंकि हम यहाँ पे कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंस जो इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में देखते हैं। एक तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन है कि किसने लिखा है इसे, तो डॉक्टर नरेंद्र देव वर्मा जी ने लिखा है। इसकी डेट वगैरह याद करने का मतलब इनकी जो जन्म और मृत्यु की तिथियां याद करने की जरूरत नहीं है, बट एक मोटा मोटी आपको याद होना चाहिए तो ठीक है, आप याद कर सकते हैं तो ठीक, नहीं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब नरेंद्र वर्मा जी की जो अन्य जो उनकी रचनाएं हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अपूर्वा, ठीक है, छत्तीसगढ़ी गीत संग्रह है एक ये। सुबह की तलाश हिंदू उपन्यास है ये। मोला गुरु बनई लेते, ये छत्तीसगढ़ प्रहसन है। छत्तीसगढ़ी भाषा का उद्विकास, ठीक है, ये चार जो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। इनकी संपादित पत्रिका कौन सी है? विवेक ज्योति इनकी संपादित पत्रिका है। सात जिले जो हैं वो इस राजकीय गीत में डिस्कस किए गए हैं। कौन कौन से हैं? तो रायगढ़ है जिसे मोर या मोर मुकुट बोला गया है, सरगुजा और बिलासपुर बाह या भुजा के बारे में बोला गया है, रायपुर को कमर से बताया गया है, राजनांदगांव को करघन से बताया गया है, दुर्ग और बस्तर को पैजनिया और पायल के रूप में बताया गया है, राइट। ये जिले के बारे में डिस्कशन हो गया। रिवर के बारे में बताया गया है चार, आप देख सकते हैं अरपा, पैरी, महानदी और इंद्रावती, ये चार नदियों के बारे में डिस्कस हुआ है, अरपा, पैरी, महानदी और इंद्रावती। तो ये आपको ध्यान में रखना है, राइट। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई। अब इसके साथ में अगर देखें तो सीमित निर्धारित कर दिया गया है इसकी वंदन अवधि को, तो वो है एक मिनट पंद्रह सेकंड का, और जो ओरिजिनल इसका जो था वो है छः मिनट छत्तीस सेकंड का इसका जो मेन जो था वो है, है ना। और इसके अलावा हमको इसमें और कुछ इन्फॉर्मेशन याद करने की ज़रूरत नहीं है, इतना आपके लिए काफ़ी होगा, राइट। चलिए अगले टॉपिक पे चलते हैं। हमारा अगला टॉपिक संबंधित है छत्तीसगढ़ प्रशासन मंडल आयोग से। दोस्तों मैं आपको ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ये जो फैक्ट्स हैं ये बार बार आपको देखने से ही आपको याद होने वाले हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को एक बार दो बार देखें ताकि आपके दिमाग में ये चीज़ें बैठ जाएं, क्योंकि जब आपको कोई एक्सप्लेन कर रहा होता है चीज़ें तो आपका दिमाग जो है आसानी से उसे ग्रेस्प कर पाता है या फिर उसे आसानी से ग्रहण कर पाता है, राइट। तो आप इसे दो बार देखेंगे और अगर कोई बोल के आपको समझा रहा होता है तो चीज़ें याद हो जाती हैं आपको। तो आप इसे बार बार देखें इस वीडियो को। छत्तीसगढ़ प्रशासन मंडल आयोग के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं कि किन किन की नियुक्तियां हुई हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के जो प्रमुख सचिव हैं, है ना, उसके बारे में हम देख लेते हैं कि आ, कौन है अभी। तो छत्तीसगढ़ राज्य के जो प्रमुख सचिव हैं, छत्तीसगढ़ राज्य के प्रमुख सचिव हैं अमिताभ जैन जी, ठीक है, जो है बारहवें हैं ये प्रमुख सचिव, बार जो अपने चीफ सेक्रेटरी भी इन्हें कहा जाता है। देखिए चीफ सेक्रेटरी जो होते हैं सबसे राज्य को आ, कि मतलब सबसे सर्वोच्च प्रशासनिक पदाधिकारी होते हैं, जो ब्यूरोक्रेट बोलते हैं ना अपन, वो यही है। सर्वाधिक जो सबसे ऊंचे लेवल के जो ब्यूरोक्रेट हैं वो मुख्य सचिव ही होते हैं, और ये मुख्य सचिव राज्य सचिवालय के प्रमुख पदाधिकारी भी होते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं अमिताभ जैन जी हैं, ये इस फोटो में दिख रहे हैं आपको।
और ये छत्तीसगढ़ के बारहवें हमने डिस्कस कर ही लिया है। और जो अगर छत्तीसगढ़ के कैडर के हैं तो वो उस क्रम में ये फोर्थ हैं, ठीक है, उस क्रम में ये फोर्थ हैं। इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी है। और अगर हम बाकी लोगों में से अगर जो छत्तीसगढ़ कैडर से ही हैं उनमें अगर तीन में से अगर जो पहले जो थे वो विवेक ढांड जी थे, ठीक है, तो वो आपको ध्यान में रखना है। बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है इसमें। छत्तीसगढ़ महापौर संघ के अध्यक्ष कौन बने हैं, तो आपको पता ही है कि जो रायपुर के जो महापौर जी हैं एजाज ढेबर जी, वही यहाँ छत्तीसगढ़ महापौर संघ के अध्यक्ष भी हैं। असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल किसको नियुक्त किया गया है, तो रमाकांत मिश्रा जी को असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल किया गया है, नियुक्त किया गया है। All India forum of real estate regulatory authority का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? देखिए रेरा काफ़ी चर्चा में रहने वाला टॉपिक है, आप इसके बारे में जरूर एक बार गूगल करें कि रेरा क्या है, है ना, कैसे इसकी स्थापना हुई थी और ये कैसे जो भवन लेने वाले जो ग्राहक होते हैं उनकी जो, जो राइट्स होते हैं उनको कैसे प्रोटेक्ट करता है ये, है ना। तो आप इसे जरूर देखें। जो विवेक ढांड जी को यहाँ का अध्यक्ष बनाया गया है। खनिज विकास निगम के अध्यक्ष कौन है, तो गिरीश देवांगन जी हैं, राइट। आगे हम देखें कि ओबीसी प्राधिकरण का अध्यक्ष किन्हें बनाया गया है, तो दलेश्वर साहू जी को बनाया गया है। राज्य वन निगम के अध्यक्ष को बनाया गया है देवेंद्र बहादुर सिंह जी को बनाया गया है। छत्तीसगढ़ राज्य आवास बोर्ड के अध्यक्ष बनाए गए हैं कुलदीप जुनेजा जी बनाए गए हैं, राइट। छत्तीसगढ़ प्रशासन मंडल के आयोग के अगर और नियुक्तियों के बारे में बात करें तो राज्य नागरिक आपूर्ति निगम के अध्यक्ष बनाए गए हैं रामगोपाल अग्रवाल जी। पाठ्य पुस्तक निगम के अध्यक्ष बनाए गए हैं शैलेश नितिन त्रिवेदी जी बनाए गए हैं। रायपुर विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष बनाए गए हैं सुभाष धुप्पड़ और समाज कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष बनाए गए हैं करुणा शुक्ला। तो ये बेसिक फैक्ट हो गए। और अगर हम देखें तो खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष हैं राजेंद्र तिवारी जी। छत्तीसगढ़ राज्य कृषक कल्याण परिषद के अध्यक्ष हैं सुरेंद्र शर्मा जी। और जो सरगुजा के बालकृष्ण पाठक जी हैं उन्हें छत्तीसगढ़ राज्य औषधि पादप बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। वन छत्तीसगढ़ श्रम कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष हैं शफी अहमद जी, राइट। और उसके बाद हम देखें तो छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक अपेक्स के अध्यक्ष बनाए गए हैं बैजनाथ चंद्राकर जी। वेयर हाउस निगम मंडल के अध्यक्ष बनाए गए हैं अरुण बोरा जी को, राइट। और राज्य हस्तशिल्प जो बोर्ड के अध्यक्ष हैं चंदन कश्यप जी हैं। मछुआ कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष हैं एम आर निषाद जी। छत्तीसगढ़ राज्य अक्षय ऊर्जा विभाग के अध्यक्ष हैं मिथिलेश स्वर्णकार जी। कबड्डी संघ के अध्यक्ष बनाए गए हैं प्रमोद कुमार साहू जी, ठीक है। ये आपको यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन हो गई। देखिए आप पदाधिकारी अगर एक साथ करने जाएंगे तो आप उसे याद नहीं रख पाएंगे, तो आपको बीच में कोई दूसरे टॉपिक लेके आना चाहिए। तो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे नोबेल पुरस्कारों के बारे में, जो कि अभी अक्टूबर 2020 में दिए गए थे और ये इन एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नोबेल पुरस्कार से कभी भी किसी भी समय क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हम ये डिस्कस करेंगे कि किन्हें किन्हें नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं और हम उसको ट्रिक के साथ में डिस्कस करेंगे, ताकि आप एक बार इसे देख लेंगे तो आपको बार बार इसको देखने की जरूरत नहीं होगी। आप इस ट्रिक को एक दो बार देख लीजिएगा तो आपका काम हो जाएगा, राइट। अर्थशास्त्र में अगर नोबेल पुरस्कारों के बारे में डिस्कस करें, देखिए दोस्तों हमने छत्तीसगढ़ और राष्ट्रीय करंट अफेयर को मिक्स कर दिया है ताकि इससे आपका इंटरेस्ट बना रहे। टॉपिक चेंज होंगे तो आपका इंटरेस्ट बना रहेगा इसे देखने में, है ना। तो अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है, दो लोगों को दिया गया है, अर्थशास्त्री पॉल मिलग्राम और रॉबर्ट विल्सन, ये दो लोगों को दिया गया है, है ना। किस चीज़ के लिए दिया गया है? तो व्यावसायिक नीलामी पर कार्य करने के लिए इन्हें ये दिया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मिलग्राम और आपके विल्सन जी यहाँ पे दिख रहे हैं। तो इसकी ट्रिक है, आसान सी ट्रिक है याद करने की। रॉबर्ट को मिलीग्राम में नीलीग्राम को नीलाम कर दिया गया, रॉबर्ट को मिलीग्राम में नीलाम कर दिया गया। तो रॉबर्ट आ गए यहाँ पे, मिलीग्राम आ गए, और किस लिए दिया गया है? तो नीलाम कर दिया गया, नीलामी के लिए दिया गया, नीलामी पे काम करने के लिए। तो बस एक छोटी सी ट्रिक है, रॉबर्ट को मिलीग्राम में नीलाम कर दिया गया, राइट। इतने से आपको याद हो जाएगा इकोनॉमिक्स का। चलिए अगले पे चलते हैं, नोबेल पुरस्कार इन फिजिक्स। ठीक है, फिजिक्स में जो ब्लैक होल है, ब्लैक होल के संबंधित इन लोगों ने समझ बढ़ाने के लिए तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है, Roger Penrose, Reinhard gain, Genzel और एंड्रिया गेज। तो देखो बड़ा आसान है इसको याद करना दोस्तों, ये ट्रिक मैंने बनाई है। तो ये ट्रिक कहती है रेन, तो आपको रेन कहाँ से मिल जाएगा? जो रेन हार्ड है वहां से मिल जाएगा आपको। ठीक है, रेन हार्ड से आपको रेन निकाल लिया आपने। एंड, एंड है आपका एंड्रिया गेज। ठीक है, रेन निकाल लिया आपने, एंड निकाल लिया, और रोज, रोज है रॉजर पेनरोज। ठीक है, ये तीन नामों से तीन अलग अलग निकल गए। एटलीस्ट आप ऑप्शन आपके सामने आएंगे तो आप इजीली एलिमिनेट आउट कर पाएंगे उसको। ठीक है, तो आपको ये ट्रिक याद रखनी है, रेन एंड रोज। ठीक, बस इतना ही याद रखना है आपको। इससे आपको जो फिजिक्स में जो नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं वो याद रहेंगे। चलिए अगले नोबेल पुरस्कार में चलते हैं। अगला नोबेल पुरस्कार संबंधित है हमारा मेडिसिन या फिजियोलॉजी के लिए जो नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं उससे संबंधित है। तो ये दिए गए हैं पुरस्कार हेपेटाइटिस सी से संबंधित है ये, है ना। Harvey J Alter, Charles M Rice और माइकल ह्यूटन, ये तीन लोगों को दिया गया है। तो इसको याद रखने की आसान सी ट्रिक है, क्या है? राइस का हार्वेस्ट, हार्वेस्ट करना मतलब जो अपन उससे जब राइस को अपन धान को जब काट लेते हैं ना तो उसको बोलते हैं हार्वेस्टिंग। तो राइस का हार्वेस्ट सीजन आते ही माइकल को हेपेटाइटिस हो गया। ठीक है, तो आपको इससे सारी चीज़ें याद हो जाएगी। राइस, आपको राइस यहाँ पे याद हो जाएगा, है ना, और साथ में आपको हार्वेस्ट हो जाएगा, हार्वेस्ट भी आपको याद रहेगा, और आपको माइकल और हेपेटाइटिस जो है सी वो भी याद रहेगा। ये तीन लोगों को दिया गया है, राइट। चलिए अब देखते हैं नोबेल पुरस्कार राज्य के लिए, साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार। दोस्तों यहाँ पे ये जो तीन फोटोज़ है, ये तीन फोटोज़ एक्चुअली पिछले वाली स्लाइड की ही आ गई है, है ना, लेकिन आपको बस ये तीन नाम याद रखने के लिए आपको इसकी ट्रिक ये याद रखनी है, इससे आपको याद रह जाएगा। क्या है वो ट्रिक? राइस का हार्वेस्ट सीजन आते ही माइकल को हेपेटाइटिस हो गया। तो यहाँ पे राइस हो गया, हार्वेस्ट हो गया, है ना, और सीजन आते ही माइकल को हेपेटाइटिस हो जाएगा। तो राइस और हार्वेस्ट हो गया तो आपके हार्वे जे अल्टर आ जाएगा, और माइकल चार्ल्स ए माइस है तो वहां से यहाँ से ये हो गया, और माइकल ह्यूटन है। ठीक है, तीनों के नाम यहाँ से आपको याद रख सकते हैं। तो आप ये ट्रिक को कहीं नोट करते जाइए तो आपको आसानी से याद हो जाएगी।
राइट। यहाँ पे अगला है लिटरेचर में। तो लिटरेचर में जो जिन्होंने अवार्ड जीता है वो है लुइस ग्लुक, ठीक है, इनने ये अवार्ड जीता है। तो दोस्तों इसको याद रखने के लिए बड़ा आसान सा तरीका है। जैसे आप साहित्य से संबंधित अगर कुछ पढ़ते हैं, लिटरेचर से संबंधित कुछ पढ़ते हैं, तो आपका ध्यान रम जाता है उसमें और आप मतलब चिपक जाते हैं, बिल्कुल गोंद की तरह, जो ग्लू होता है उसकी तरह चिपक जाते हैं उस साहित्य की किताबों से, है ना। तो आप उसको ऐसे ही याद रख सकते हैं। तो साहित्य है, ग्लू है उसमें, साहित्य चिपका देता है अपनी किताबों, मतलब साहित्य की जो किताबें होती है आपके मन को चिपका देता है कि आप अधिक से अधिक उन साहित्य किताबों को पढ़ें, तो ग्लू कर देता है आपको, है ना। तो बस ग्लू से आपको याद रखिएगा ऐसे ही। अगले जो नोबेल पुरस्कार है वो है केमिस्ट्री में दिया हुआ नोबेल पुरस्कार है। तो केमिस्ट्री में दिए हुए नोबेल पुरस्कार में दो लोग हैं, एमुअल कारपेंटर और जेनिफर ए जेनिफर ए डॉडना। ये दो लोगों को रसायन के क्षेत्र में दिया गया है पुरस्कार। तो इनको किस चीज लिए, किस चीज़ के लिए दिया हुआ है? क्रिस्पर नाइन। क्रिस्पर नाइन जो है काफ़ी चर्चा में रहने वाला टॉपिक है, है ना। ये जीन एडिटिंग से संबंधित है। अगर आप यूपीएससी और psc के प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखेंगे तो उसमें जीन एडिटिंग एक काफ़ी फेवरेट टॉपिक रहा है एग्जामिनर का। वो कई बार इससे संबंधित क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इसको याद रखने का आसान सा तरीका है कारपेंटर। कारपेंटर दौड़ते हुए केस ले आया, ठीक है, बस इतना ही याद रखना है आपको। तो क्रिस्पर केस नाइन जो है वो यहाँ पे केस हो गया, कारपेंटर जी यहाँ पे आप दिख ही रहे हैं, एमुनल कारपेंटर हो गया, दौड़ा दौड़ा दौड़ते हुए मतलब यहाँ पे जेनिफर ए दौड़ना दौड़ना, ठीक है, तो ये आ गया यहाँ पे। तो ये आसान सी ट्रिक है, इससे आपको याद रह जाएगा, आप इसके बाद भूलेंगे नहीं इसे कभी भी। चलिए अगले नोबेल पुरस्कार पे चलते हैं। अगला नोबेल पुरस्कार संबंधित है शांति से, है ना, नोबेल पीस प्राइज जो है उससे संबंधित है। तो नोबेल पीस प्राइज किसको दिया गया है? इस बार का शांति पुरस्कार जो है वो दिया गया है एक यूएन की बॉडी, संयुक्त राष्ट्र की बॉडी है एक, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम WFP, है ना, WFP को दिया गया है। तो इसको आप कैसे याद रख सकते हैं? देखिए, जब भी आप अच्छा खाना खाते हैं तो आपका मन जो है वो शांत हो जाता है, आपकी भूख जो है वो शांत हो जाती है, आपको शांति मिलती है, है ना। तो पीस प्राइज या नोबेल शांति पुरस्कार आपके संबंधित है फूड प्रोग्राम से। तो बस इतनी छोटी सी ट्रिक है, इसको आप याद रख लीजिएगा, तो आपको उसके बाद कभी भूलेंगे नहीं सारे नोबेल पुरस्कार। तो हमने पांच नोबेल पुरस्कार यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं और सारे ट्रिक भी आपको साथ में बता दी गई है, तो आप इजीली इसको याद कर सकेंगे। आप सिर्फ दो मिनट में सारे नोबेल पुरस्कार आप इजीली आप उसको रिवाइज कर पाएंगे, राइट। तो चलिए अगले टॉपिक पे चलते हैं। अगला टॉपिक है हमारा व्यक्ति विशेष। ऐसे कौन-कौन से व्यक्ति थे, थे जो कि चर्चा में रहे थे, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे जो ममता चंद्राकर जी हैं, है ना, ममता चंद्राकर जी हैं, वो काफ़ी यहाँ पे चर्चा में थी क्योंकि इन्हें खैरागढ़ संगीत विश्वविद्यालय का कुलपति जो है वो नियुक्त किया गया था, है ना। और इन्हें पद्मश्री भी पहले मिल चुका है और इन्हें छत्तीसगढ़ का कोकिला भी कहा जाता है, राइट। और छत्तीसगढ़ फिल्म एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं दिलीप षडंगी, इनको छत्तीसगढ़ फिल्म एसोसिएशन का अध्यक्ष बनाया गया है। भूपेश बघेल जी को ओलंपिक संघ और टेनिस संघ, ये दोनों का अध्यक्ष बनाया गया है।
अगर हम बाकी और लोग हैं जो चर्चा में रहे हैं उनके बारे में देखें तो अनुज शर्मा जी हैं जो कि फिल्म अभिनव और पद्मश्री से संबंधित हैं, वो उनको पद्मश्री मिला हुआ है 2014 में। अशोक चक्रधारी जो हैं वो आ, उनके 24 से 40 घंटे तक दिया जलाने वाले जो हैं दीपक का निर्माण किया था इन्होंने। आपको पता ही होगा जो ये कोंडा गांव के रहने वाले हैं और इन्होंने एक ऐसा दिया बनाया था जो कि 24 से 40 घंटे तक जल सकता था, ये याद रखिएगा। अनुपा दास जी, आपने अगर केबीसी देखा ही होगा तो उसमें एक करोड़ रुपए जीता था इन्होंने। डॉक्टर अग्रसेन कन्नौज जी हैं, वो लोक हास्य कलाकार हैं और एवीएन संस्कार और उत्तर प्रदेश की राशि वाला छत्तीसगढ़ रूपांतर करने वाले व्यक्ति थे, ठीक है। फूल फूल बासन बाई जो हैं ये भी केबीसी बारह के सीजन में आई थी, है ना, करमवीर में इनकी आई थी। आपने अगर देखा होगा तो वो सारे जो भी आभूषण होते हैं वो सारे आभूषण पहन के वो आई हुई थी। समाज सेविका है और पद्मश्री मिला हुआ है इन्हें भी। बरखा ताम्रकार पहली महिला आईएफएससी अधिकारी हैं बरखा ताम्रकार जी। ममता चंद्राकर जी को हमने देख ही लिया है। प्रभा यादव है, पंडवानी की वेदमती शैली की गायिका हैं ये, ठीक है। हबीब तनवीर जो है वो छत्तीसगढ़ रंगमंच के संरक्षक हैं। और अगर हम आयोग और समितियों के बारे में बात करें तो आयोग और समितियां जो जो अभी रिसेंटली बनी हैं उनको देख लेते हैं हम एक बार। ओबीसी और आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के सर्वेक्षण के लिए आयोग का गठन किया गया है, जिसके अध्यक्ष जो हैं छबीलाल पटेल जी हैं, है ना, ये इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं। पत्रकार सुरक्षा कानून बनाने के लिए छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश आफ्ताब आलम को के अध्यक्षता में एक समिति बनाई है, राइट। छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित इलाकों में आदिवासियों के खिलाफ दर्ज अपराधों की समीक्षा के लिए न्यायमूर्ति ए के पटनायक के अध्यक्षता में समिति बनाई गई है। अब अगर और देखें हम तो छत्तीसगढ़ राज्य के विधायक भीमा मंडावी हत्याकांड के बाद इनकी अध्यक्षता में न्यायिक आयोग का गठन किया गया है, तो सतीश के अग्निहोत्री के लिए हैं। मदनवाड़ा की नक्सली घटना की जांच के लिए किनके उसमें बनाया गया है, तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय से सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति शंभुनाथ श्रीवास्तव जी के अध्यक्षता में समिति बनाई गई है। जल संसाधन नदी विकास गंगा कायाकल्प मंत्रालय ने आज एक अधिसूचना जारी कर महानदी जल विवाद प्राधिकरण का गठन किया है, राइट। तो उसमें कौन है उसके अध्यक्ष? जस्टिस एम एम खानविलकर जो है उनको बनाया गया है। बस्तर के बहुचर्चित झीरम घाटी नरसंहार की जांच किसकी अध्यक्षता में हो रही है? तो ये जांच हो रही है छत्तीसगढ़ प्रशांत जस्टिस जो है, जस्टिस प्रशांत मिश्रा जो है उनकी अध्यक्षता में हो रही है, राइट। तो दोस्तों आज के करंट अफेयर्स में हमने इतने ही टॉपिक्स लेके आए थे। हम और जो हमारे पार्ट्स हैं उनमें दो पार्ट्स और अभी रेडी हो चुके हैं जो कि संबंधित हैं आपके जितने इंडेक्स हैं, है ना, वो इंडेक्स से संबंधित लास्ट ईयर भी एक क्वेश्चन आया था। तो छत्तीसगढ़ के जितने इंडेक्स हैं उससे संबंधित कृषि और यहाँ इकोनॉमी में जितने भी रिसेंट चेंजेस हुए हैं और रिसेंट जो फैक्ट फिगर हैं उन सबसे संबंधित दो और वीडियो आने वाले हैं, दो पार्ट्स ऑलमोस्ट रेडी हैं। और उसके बाद में जो राष्ट्रीय हैं और छत्तीसगढ़ के जो बाकी जो चर्चा में रहने वाले प्लेसेस हैं उनके ऊपर भी वीडियोस आएंगे। तो हम चार या पांच जो वीडियोस हैं पार्ट्स में इसे कंप्लीट जो छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर और राष्ट्रीय करंट अफेयर जो हमारे काम का है वो हम फिनिश कर देंगे।
राइट। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा शेयर की जाने वाले करंट अफेयर्स और इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लग रही है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you दोस्तों, thanks for the discussion. Thank you.